हालो गाइज दिस एम्डे थी लियर्स अंट आइम है रूट न्यू वीडियो इस वीडियो में हम बात करेंगे फुटापुन और आईडिया इन दोनों टेलिकॉम कॉमपानिस ने इस सीम को लांच किया है और यह इस सीम को आप कैसे यूज करेंगे और इससे आप कैसे एक्ट करेंगे तो पुरा फीडियो का प्लास टक दिखते रही है और यह जो इस सीम है फिलाल सिर्फा सिर्फ आईफोन के लिए ही सपोट करता है कुछ बचे-कुचे आईफोन के लिए और कौन-कौन साइपोन में यह सपोट करता है यह मैं बात में बोलूँगा और एंडुड के लिए फिलाल कोई चंस नहीं है लेकिन यह फिचर में बहुत चल्ब सपोट करने वाला है और यह जो भुडवन और आईडिया का जो इसीम है यह फिलाल दिल्ली गुजरट और मूंबाइक के लिए है और बाकी जो सर्कल से इन सर्कल्स के लिए फिलाल तो नहीं है लेकिन फ कोशिश करते हैं माइक्रोइस्कोप से देखना तो भी आपको नहीं दिखाई देगा क्योंकि यह दिखता ही नहीं है जैसे आप फिजिकल सिम कर्ट को यूज करते हैं यह बिलकुल अलग तरह की एक सिम कर्ट है और फिलाल आइफोन में एक सिम कर्ट सपोट करता है अगर आप इसिम को यूज करते हैं तो आपके पस दो आप्शन आ जाता है मतलब दो सिम कर्ट यूज करने का अप्शन आ जाता है एक पहला आता है इसिम कर्ट जो आपको दिखता नहीं है और दो है एक फिजिकल सिम कर्ट जो आपको दिखता है तो यह इसिम कर्ट कैसे कम करता है और इसे के आप कैसे एक्किवेट कर सकते हैं तो इसके बारे में भी भी बात करेंगे तो थोड़ी दर बात तो फिलल बात करते हैं अगर आप यह eSIMCAT यूज करना चाहते हैं तो आपको एक फिलल के लिए पोस्ट पेट यूजर होना जारूरी है और आपको मुंबाई दिल्ली और गुजर्ट में रहना भी जारूरी है फिलल के लिए और यह जो eSIMCAT काम करता है आइफोन जो होते हैं उन आइफोन में एक चीप होता है और उन चीप के तुरू यह eSIMCAT काम करता है और अब देख साकता है इस लिस्ट में जो जो भी आइफोन फिलल के लिए eSIMCAT सप और Samsung Galaxy Z Flip और Samsung Fold यह दोनों Android फोन के लिए भी सपोट करेगा और यह बहुत चल्ट सपोट करेगा और अगर आपके पास इन आइफोन में से भी किसी भी आइफोन है तो आपका जो सब्टेर है उसे लेटेस्ट परस्टन में अपग्रेड कर लीजिए और फिट ट्राइ तो अब बात करते है कैसा आप एक फोटापन और आईडिया का eSIMCAT ले सकते हैं तो यह जो eSIMCAT है इसे लेने के लिए आपका जो भूटापन यह फिर आईडिया का जो सिमCAT है आईडिया यह फिर फोटापन का उससे एक SMS किजिए आपको दिख रहा होगा ये बाले SMS, eSIM, आपका email id और 199 पर send किजिए फिर आपको एक SMS आएगा 199 से और उस SMS में आपको reply देना पारेगा इसे confirm करने के लिए फिर आपको और एक SMS आएगा 199 से और आपसे ये पुछा जाएगा एक phone call के थ्रूँ आपका जो interest है इस SIM के उपर इसके बारे में कुछ और फिर आपका जो email id है उस email id पे एक QR code भेज़ जाएगा और उस QR code को आपको इसकिन करना पारेगा आपका जो ये data पे जाना पारेगा और add data plan में जाना पारेगा फिर उदर आपको एक QR code scanner मिलेगा और उस scanner से आपका ये जो QR code आपको भेज़ेगा टेलेकम operator आपके email पे उसे scan करना पारेगा तो आपका जो ये eSIM का process complete हो चुका है और ये बहुत चलत activate भी हो जाएगा और अगर आप पहली वर भुड़ाफोन ये फिर idea इन दोनों टेलेकम operator के eSIM लेना चाते हैं तो आपको भुड़ाफोन ये फिर idea इस्टोर में visit करना पारेगा आपका जो identity proof है और photograph है इसके साथ और आपका जो smartphone है ये ले जाना भी बहुत ही जरूरी है और भुड़ाफोन और idea इन दोनों टेले successfully activate हो जाएगा और ये जो QR code भेज़े जाएगा आपके email के थूरू मतलब आपके email में ये QR code आप सिफ और सिफ एक बारी यूज़ कर सकते हैं तो आशा करत तो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए चन को सब्सक्रीब कीजिए घं कमेंट केजिए थैंक यू फर वाचिं दिस वीडियो